स्वागत है आप सभी का आज के इस नई और फ्रेश वीडियो में, जहां हम लोग बात करेंगे INDIA vs SOUTH AFRICA के बीच होने वाले सेकंड टी ट्वेंटी मैच के बारे में। अब देखिए, इस मैच के बारे में तो बात करेंगे, लेकिन अभी बिग बी, जो बिग बैश लीग का मैच खेला गया, किसने कितना विन किया कमेंट करके ज़रूर बताना। मैंने रिजल्ट जो शेयर किया था, देखिए मैं आपको पता होगा ज़्यादातर रिजल्ट शेयर करता नहीं हूँ, जो लोग जीतते हैं उनका रिजल्ट मैं बहुत कम शेयर करता हूँ, क्योंकि मैं खुद जो विन करता हूँ ना केवल वही शेयर करता हूँ, और मेरा इन्वेस्टमेंट आपको बताइए लाखों रुपए का होता है। तो अभी बीबीएल वाले मैच में लोगों ने बहुत अच्छा प्रॉफिट अर्न किया, उसके लिए आप सभी लोगों को, मतलब जिन्होंने अर्न किया उनके, उन सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन। बाकी देखिए ये जो वीडियो है ना, इंडिया और साउथ अफ्रीका वाली वीडियो, इस वीडियो में आप लोगों को मैं ये बताऊंगा कि इस मैच में कौन से ऐसे प्लेयर होंगे जो आप लोगों को प्रॉफिट देंगे। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो आपका पहला टारगेट है इस मैच में एक बेहतरीन टीम बनाना, और बेहतरीन टीम तभी बनाई, आपकी बन पाएगी जब आप टीम में उन प्लेयरों को लोगे जो मैच में चलेंगे, और मैच में चलेंगे वही प्लेयर मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो ध्यान से देखना वीडियो को ताकि सारी चीज़ें समझ में आए और एक बेहतरीन टीम बना पाओ। बाकी देखिए उसके अलावा एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, जो अभी बीबीएल का मैच खेला गया, आपको बोला था मैंने कि टॉम करन से बेहतरीन कैप्टन कोई नहीं होगा। भाई बंदा dream team का कैप्टन आया, पहले ही बता दिया था वीडियो के अंदर ही। ऐसे ही इस वीडियो के अंदर भी मैं आपको बता दूंगा इस मैच में कौन ट्रम्प कार्ड है और कौन बेस्ट कैप्टन है। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा, अगर आप लोगों ने Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है ना, तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने Telegram का लिंक दिया है। Telegram ज्वाइन करने का रीज़न सिर्फ एक है, इस मैच की जो फाइनल टीम होगी ना, जिसके साथ मेरा लाखों रुपए का इन्वेस्टमेंट होता है, और आपको मैं शेयर भी करता रहता हूँ। लीडर बोर्ड में भी आप देखोगे ना, केवल तीन मैचेस के अंदर, बीबीएल के तीन मैचेस के अंदर मेरा इन्वेस्टमेंट हो चुका है पचास लाख रुपए का। और आपको यकीन अगर नहीं आ रहा हो तो मैं आपको, देखिए यकीन तो पता है उनको नहीं आएगा जो पहली बार देख रहे हैं, बाकी लीग इलेवन में जाके लीडर बोर्ड में जाके देख लेना किसका कितना इन्वेस्टमेंट है। और इस वाले मैच में, क्योंकि इंडिया वाला मैच तो आपको बताइए मेरे लिए पहले ही बहुत इंपॉर्टेंट मैच होता है, बाकी मैचेस में तो मैं फिर भी इतना इन्वेस्ट नहीं करता हूँ जितना मैं इंडिया वाले मैच में करता हूँ। तो इस मैच में जो मेरा इन्वेस्टमेंट होगा वो टीम जो आएगी ना वो Telegram पे आने वाली है। तो जो भी ऐसे यूजर्स है जो वीडियो को देख रहे हैं और Telegram से नहीं जुड़े हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, ज़रूर ज्वाइन कर लेना, क्योंकि फाइनल टीम फाइनल अपडेट जो भी होगा ना कि कौन कौन से प्लेयर फाइनल खेल रहे हैं, बैटिंग कौन कर रही है, बॉलिंग कौन कर रही है, वो सब आपको Telegram पे मिलने वाला है। और Telegram ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। और प्लस में एक चीज़ और बता देता हूँ, इस वीडियो को अगर आप ध्यान से देखते हो ना तो आप सबके लिए रहने वाला है दस हज़ार का फ्री गिव अवे, लेकिन ये केवल और केवल उनके लिए होगा जो चैनल के सब्सक्राइबर्स है। अगर आपने नहीं किया है ना तो ज़रूर कर देना और वीडियो को भी लाइक कर देना। और गिव अवे बहुत ही सिंपल है, बहुत सिंपल है, आप आराम से विन कर सकते हो और दस हज़ार कोई छोटा अमाउंट भी नहीं है। बस इतना ध्यान रखना, give away only for those जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा है। अगर आपने नहीं किया है ना तो कर लेना फटाफट। गिव अवे की जो मतलब कैसे विन करोगे वो मैं आगे बताऊंगा। पहले एक बार मैच का जो मेन डेटा है ना वो स्टार्ट कर देते हैं। तो डायरेक्टली मैं यहीं से उस चीज़ को स्टार्ट कर देता हूँ। अभी थोड़ी देर पहले जो मैंने चीज़ें बताई हो सकता है आपने इग्नोर की हो, बट यहाँ से एक सिंगल वर्ड आप जो है मतलब स्किप भी मत करना, इग्नोर तो बात की बात है, स्किप भी मत करना, ठीक है। अब देखिए पहला जो मैच था वो बारिश के कारण रद्द हो गया। ये दूसरा मैच है जिसके अभी आप वीडियो देख रहे हो। केवल तीन टी ट्वेंटी मैचेस की ये सीरीज है, तो यानी कि ये वाला मैच जो भी टीम जीतेगी ना, ठीक है, वो लगभग सीरीज में आ जाएगी, क्योंकि दो ही मैचेस की सीरीज बची है ना एक। अब एक तो रद्द हो ही गया, अब अगर जो टीम दो मैच जीत गई वो सीरीज जीत गई, एक एक हुआ तो मतलब सीरीज बराबर में हो जाएगी, इक्वल हो जाएगी, तो वो है। तो यानी कि बहुत ही इंपॉर्टेंट मैच है दोनों ही टीमों के लिए। अगर ऐसा होता कि भाई पहला मैच फिनिश हो जाता, साउथ अफ्रीका जीत जाती, तो ये मैच इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट होता, और इंडिया जीत जाती तो साउथ अफ्रीका के लिए इंपॉर्टेंट होता। नाउ ये मैच दोनों टीमों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये तो आप ध्यान रखना कि मैच में आपको बेहतरीन मतलब गेम देखने को मिलेगा। बाकी ये जो मैच जहाँ पे खेला जाएगा ना, वहाँ पे अभी थोड़े दिनों पहले women's T twenty world cup खेला गया था, ठीक है, तो वो वाले मैचेस थे। अब लेकिन वुमेंस में और मेंस के मैचेस में आपको पता है बहुत अंतर होता है, तो मैंने उन मैचेस को तो काउंटिंग किया नहीं है। यहाँ पे जो South Africa T twenty league के मैचेस हुए थे ना, वो मैचेस ही है, ठीक है, South Africa T twenty league, ये ध्यान देना। हालांकि उसके बाद women's T twenty world cup हुआ है, लेकिन वुमेंस वाले मैचेस आपको पता है बहुत अलग होते हैं मेंस के कंपेयर में, तो मैंने उनको इग्नोर करके मेंस वाले मैचेस को यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यहाँ पे कॉमन चीज़ आपको देखने को मिलेगी कि चार मैचेस में तीन मैच वो टीम जीती है जिसने पहले बॉलिंग की है, और एक मैच जीती जिसने पहले बैटिंग की है। और यही रीज़न है कि मैंने यहाँ पे टॉस विनर टीम पहले बॉलिंग करेगी ये लिखा हुआ है। और ये चीज़ ध्यान देना, अगर इंडिया पहले बॉलिंग करेगी तो इंडिया के विनिंग के चांस ज़्यादा है, साउथ अफ्रीका अगर पहले बॉलिंग करेगी तो साउथ अफ्रीका के विनिंग के चांस ज़्यादा है। हालांकि अगर आप दोनों टीमों में कंपेयर करोगे ना, टीम साउथ अफ्रीका ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कंपेरिजन टू इंडिया। उसका रीज़न क्या है भाई, होम ग्राउंड है, ये प्लेयरों का होम ग्राउंड है। साउथ अफ्रीका के सारे प्लेयरों ने यहाँ पे मैचेस खेले हुए हैं, तो ऑब्वियस सी बात है यार, होम ग्राउंड का फ़ायदा तो उनको होने वाला ही है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा, हालांकि आप इंडियन टीम के फेवर में टीम बनाओगे ये मुझे भी पता है, लेकिन अगर आप एक बेहतरीन और तगड़े इन्वेस्टर हो ना तो आपको दोनों साइड का सोचना है कि भाई कौन सी टीम स्ट्रॉन्ग है और कौन से प्लेयर इंपॉर्टेंट होंगे। देखिए इंडिया जीते ये हम चाहते हैं, लेकिन उसके साथ हम भी तो अपना प्रॉफिट अर्न करें ही करें, है ना। तो वो चीज़ है कि अगर आप सही फैंटेसी बंदे हो, अगर खेलते हो ना, तो फिर आप लोगों को बेहतरीन टीम बनानी ही पड़ेगी। उस केस में चाहे इंडिया जीते तो आपके लिए और बेहतर हो जाएगा, वरना आपके लिए एक और बढ़िया चीज़ बताता हूँ, इंडिया के फेवर में टीम बना रहे हो ना, तो अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है तो फिर तो कंफर्म बना देना, क्योंकि इंडिया अगर पहले बॉलिंग करेगी तो वैसे विनिंग के चांसेज है। लेकिन अगर साउथ अफ्रीका पहले बॉलिंग करेगी ना तो फिर आपको टीम के अंदर मैक्सिमम प्लेयर साउथ अफ्रीका के लेने हैं, ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है। बाकी उसके अलावा अगर यहाँ के अगर मैं इस मैच की बात करता हूँ तो पिछले वाले मैच में विकेट गए थे टोटल 12, उन 12 विकेट में स्पिनर्स ने 7 विकेट लिए और पेसर्स ने 5 विकेट लिए। हालांकि मैं आपको बोलूँगा कि बैलेंस विकेट के हिसाब से टीम बनाना, जहां पेसर भी इंपॉर्टेंट हो, स्पिनर भी और बैट्समैन भी। पेसर इंपॉर्टेंट होंगे फर्स्ट इनिंग के अंदर, स्पिनर इंपॉर्टेंट होंगे सेकंड इनिंग के अंदर, और बैट्समैन तो ऑब्वियस सी बात है वो इंपॉर्टेंट दोनों कंडीशन में होंगे, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करता हूँ बारिश की, तो यहाँ पे भी 50% चांसेस है बारिश के, 50%। बस ये चीज़ थोड़ा सा दिमाग ख़राब कर देती है, और इसीलिए इन्वेस्टमेंट करने से पहले इस चीज़ का ध्यान रखना कि ये कहीं आपका मैच बारिश के कारण ख़राब ना हो जाए। इन्वेस्टमेंट थोड़ा कम करके चलना, पहले ही बता दूँ, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं प्लेइंग 11 की। देखिए सेम प्लेइंग 11 मैंने मेंशन की है जो मैंने पहली वीडियो में दी थी, यानी कि पहले टी ट्वेंटी मैच के अंदर। अब क्योंकि देखिए उस मैच में ना तो कोई लाइनअप आई ना कोई वो मैच हुआ है, तो वही सेम लाइनअप मैंने दी है, ठीक है। तो Shubman Gill, Jaiswal open, Shreyas Iyer one down, फिर सूर्य कुमार यादव, रिंकू सिंह, जितेश शर्मा, रविंद्र जडेजा, दीपक चहर, रवि बिश्नोई, अर्शदीप सिंह और मोहम्मद सिराज। ये एक्सपेक्टेड लाइनअप है बैटिंग ऑर्डर के अकॉर्डिंग। उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ मेन बॉलर्स की, तो इंडियन टीम 5 मेन बॉलर्स के साथ जा रही है इस मैच के अंदर, जिसमें रविंद्र जडेजा और Ravi Bishnoi as a spin bowler, Deepak Chahar, Arshdeep Singh और मोहम्मद सिराज एज ए पेसर के रूप में खेलने वाले हैं, ठीक है। बाकी उसके अलावा बेंच में और भी प्लेयर हैं, जैसे गायकवाड़, मुकेश, तिलक, ईशान, वाशिंगटन सुंदर के साथ साथ कुलदीप यादव। कोई भी खेल सकता है, जिसमें मोस्ट चांसेस जो खेलने के हैं ना वो यहाँ पर रहने वाला है कुलदीप के। लेकिन वही बात है ना, अगर वो खेलेगा कुलदीप, मान लो एक बार के लिए मान लो कि इंडियन टीम स्पिनर के साथ जाती है तो फिर हटाएगी किसको? जितेश शर्मा हट नहीं सकता है क्योंकि विकेट कीपिंग करेगा वो। रिंकू सिंह एज ए मतलब हिटर के तौर पे खेल ही रहा है, सूर्य कैप्टन है, श्रेयस अय्यर को हटा नहीं सकते, दोनों ओपनर है ही, और पेसर हटेगा तो फिर ऑब्वियस सी बात है इंडियन टीम को दिक्कत आएगी। तो इसलिए मैंने कुलदीप को इंक्लूड नहीं किया, वरना कुलदीप की जगह तो बनती है, लेकिन खिलाए किसकी जगह, क्योंकि स्पिन में जडेजा भी है जो बैटिंग बॉलिंग दोनों दे देगा, और बिश्नोई को टीम इंडिया हटा नहीं सकती क्योंकि अभी आपको पता होगा number one T twenty bowler, number one T twenty bowler Bishnoi है।
तो वो चीज़ हो नहीं सकती, ठीक है, इसलिए मैंने मेंशन नहीं किया है। दीपक चहर मोस्ट लाइकली सिराज के साथ जो है पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे और डेथ ओवर्स में अर्शदीप सिंह आएंगे मोहम्मद सिराज के साथ। देखिए इंडियन टीम जब पहले बॉलिंग करती है ना तो मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह आपके लिए मस्ट नीडेड प्लेयर होंगे। मस्ट नीडेड मतलब लेने ही है। और जब इंडियन टीम पहले बैटिंग करेगी ना, उस केस में एक बार के लिए आप अर्शदीप को इग्नोर कर सकते हो, लेकिन बिश्नोई को गलती से भी मत कर देना, क्योंकि सेकेंड इनिंग में बिश्नोई तो इवन दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट होगा, चाहे वो फर्स्ट इनिंग हो चाहे वो सेकंड इनिंग हो, लेकिन सेकंड इनिंग में बिश्नोई विकेट लेता ही लेता है। और अभी आपको पता होगा, आप फ़र्क देख लो, इंडिया का जो आखिरी सीरीज थी वो ऑस्ट्रेलिया से थी, इंडियन टीम जीती है। साउथ अफ्रीका की आखिरी सीरीज थी ऑस्ट्रेलिया से ही और साउथ अफ्रीका हारी है। और इंडियन टीम के जीतने का सबसे बड़ा रीज़न पता है क्या था? उनकी बॉलिंग अटैक। एक मैच हारी थी वो उनकी बॉलिंग की वजह से ही, वो आपको पता होगा प्रसिद्ध कृष्णा वाला। बाकी आप जाके देखो पिछले मैचेस में जो ऑस्ट्रेलिया के अगेंस्ट हुए, रवि बिश्नोई ने हर मैच में बेहतरीन बॉलिंग की है। तो बिश्नोई देखिए आपके लिए वैसे दोनों इनिंग में इंपॉर्टेंट है, लेकिन सेकंड इनिंग में ड्रॉप नहीं करना है। और इसके बारे में बार बार इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि बहुत कम लोग इसको लेंगे इस मैच में, और वो इसलिए लेंगे क्योंकि अगर आप साउथ अफ्रीका की तरफ से देखोगे वहाँ पे भी बढ़िया बढ़िया बॉलर है, और फिर इंडियन टीम में टॉप फोर ये जो प्लेयर है शुभमन गिल के आने के कारण आपको बताएं शुभमन गिल सबका कैप्टन होगा, तो लोग चार प्लेयर तो इनको लेंगे, लोगों की बता रहा हूँ मैं, चार तो ये कंफर्म ओपोनेंट के पास आएगा। एक बार के लिए जायसवाल को लोग हटा दें कि भाई हिट और मिस टाइप वाला फ्लॉप हो गया तो, बट स्टिल चार लोग ये लेंगे, उसके अलावा जडेजा को लेंगे और सिराज को लेंगे। अगर बिश्नोई को लेंगे ना तो सात प्लेयर हो जाएंगे और सात प्लेयर इंडियन टीम से बहुत कम लोग लेने वाले, ये चीज़ ध्यान देना, ठीक है। बाकी उसके अलावा ये बेंच के प्लेयर मैंने बता ही दिया है। अब यहाँ से देखिए हम बात करते हैं कि किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है अगेंस्ट साउथ अफ्रीका, प्लस किस प्लेयर का कैसा रिकॉर्ड है इस वेन्यू पे। तो वेन्यू पे तो सारे प्लेयरों का पहला मैच है, लेकिन अगेंस्ट के अंदर इन्होंने काफ़ी प्लेयरों ने मैचेस खेले हुए हैं, जैसे श्रेयस अय्यर ने मैचेस खेले हैं, सूर्य कुमार यादव ने। सूर्य कुमार यादव का रिकॉर्ड बहुत अच्छा है साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट, और श्रेयस अय्यर का रिकॉर्ड बहुत ख़राब है। बाकी इन दोनों का पहला मैच होगा वेन्यू पे भी और अगेंस्ट भी। वहीं पे रिंकू सिंह और जितेश शर्मा का भी पहला मैच होगा। रविंद्र जडेजा ने मैचेस खेले और जडेजा का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ख़राब है against South Africa. Ravindra Jadeja totally flop player रहे हैं। उसके बाद यहाँ से दीपक चहर है, दीपक चहर पेसर है और आपको पता है पावर प्ले में विकेट्स अगर मिलते हैं ना तो उसमें पहली चॉइस यही होंगे। और अगर आप इनको ले भी रहे हो ना तो मैं ये और बता देता हूँ कि अगर आप इनको ले रहे हो ना तो फिर साउथ अफ्रीका के टॉप ऑर्डर में चाहे कोई भी ओपन करे ड्रॉप कर देना, क्योंकि देखिए ये पावर प्ले में लगभग दो ओवर तो कर, करेगा ही करेगा, और पावर प्ले में नहीं लगभग मान के चलिए आठ ओवर के अंदर है ना तीन ओवर तो इसके होंगे, एक ओवर फिर ये मिडल में करेगा। उसके बाद एक प्लेयर जो बचा हुआ है वो रहने वाला है आपका रवि बिश्नोई, अगेंस्ट पहला मैच होगा और वेन्यू पे भी, ठीक है। बाकी बंदे की फॉर्म अभी सबसे बेहतरीन है और अब इंटरनेशनल फॉर्मेट का पहला नंबर का जब बॉलर बन जाए ना टी ट्वेंटी का तो उसको ड्रॉप नहीं किया जाता, ठीक है। उसके बाद अर्शदीप सिंह है, अर्शदीप का देखिए रिकॉर्ड देखिए बंदे का, तीन मैच खेला है और तीनों में बेहतरीन परफॉर्मेंस है। तो अर्शदीप को अगर आप मतलब ड्रॉप कर रहे हो ना तो कम से कम इस रिकॉर्ड को ज़रूर देख लेना। और सिराज की बात आती है, सिराज को कोई ड्रॉप नहीं करेगा। लेकिन अब अगर मैं बोलूँ कि भाई अर्शदीप और सिराज में से किसको लेना चाहिए, तो लोग लेंगे सिराज को, लेकिन लेना किसको चाहिए, अर्शदीप को। तो ये मतलब आप खुद देखिए आपके सामने, बस सिराज का मेन सीन ये है ना कि डेथ ओवर्स में जब वो आएगा ना तो वहाँ वो विकेट निकाल लेगा, और बस यही है, अर्शदीप भी निकालेगा विकेट तो, लेकिन फिर भी हाई सिलेक्शन सिराज का ही रहेगा। तो ये थोड़ा सा मतलब एक ऐसा कॉल है जो लोगों से अलग बनाएगा आपको, ठीक है, तो ये ध्यान रख के चलना। उसके बाद यहाँ पे मुकेश कुमार, गायकवाड़, तिलक वर्मा, ईशान, ईशान ने मैचेस खेले हुए हैं और सुंदर ने भी मैचेस खेले और गायकवाड़ ने भी, ठीक है। गायकवाड़ में भी खेल ले, हालांकि मैं अब देखिए ओपनिंग में शुभमन गिल खेल रहा है तो वो ओपन करेगा, जायसवाल ओपनर है ही, फिर भाई खिलाए कहाँ पे गायकवाड़ को, वन डाउन श्रेयस आ जाएगा, उसके अलावा फिर सूर्या है, तो मतलब खेल सकता है वो तभी खेले जब या तो गिल ना खेले या जायसवाल ना खेले। यहाँ से हम बात करते हैं तो गाइस देखिए साउथ अफ्रीका की तरफ से रीजा हेंड्रिक्स और मैथ्यू ब्रीट्ज़की open, Aiden Markram one down, फिर डेविड मिलर, फिर स्टब्स, फिर Heinrich Klaasen, Andile Phehlukwayo, Marco Jansen, Gerald Coetzee, Keshav Maharaj के साथ साथ Lizaad Williams. Expected lineup batting order के अकॉर्डिंग मेन बॉलर की बात आती है ना तो एक दो तीन चार पाँच, पाँच तो ये मेन बॉलर है, छठे नंबर पे आने वाले एडन मार्करम, ठीक है, ये इनके ती मतलब छः बॉलर है जो साउथ अफ्रीका की तरफ से बॉलिंग करेंगे। ऑफ स्पिनर केवल और केवल एडन मार्करम है, तो पावर प्ले में क्योंकि देखिए इंडियन टीम से लेफ्टी खेलेगा ना, जायसवाल लेफ्टी है, तो पावर प्ले के अंदर जो है ना मार्करम बॉलिंग के लिए आ सकता है जायसवाल की वजह से, क्योंकि वो लेफ्टी है, ये ऑफ स्पिनर है। ये आपको एक बैटल भी देखने को मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखना। उसके बाद हम बात करते हैं इस बेंच के प्लेयरों की, तो शमसी है जो मे भी खेल ले लिजार्ड विलियम्स की जगह पे, ठीक है, क्योंकि एक ही स्पिनर इनके पास केशव महाराज, हालांकि एक और है एडन मार्करम, इसीलिए मैंने खिलाया भी नहीं क्योंकि सेकंड स्पिनर तो ये आ ही जाएगा, बट अगर पिच ऐसी हुई बिल्कुल आ, मतलब ऐसी विकेट हुई स्लो विकेट, उस केस में फिर ये लिजार्ड विलियम्स को हटा के तबरेज़ शम्सी को ले आएंगे। बाकी फिलहाल के लिए ये लाइनअप है और बारहवां प्लेयर रहने वाला है शम्सी। और भी है जैसे बी हेंड्रिक, बी हेंड्रिक्स आप देख रहे हो ना, इसने इंडिया के अगेंस्ट बहुत अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है, लेकिन वही बात है खेलेगा किसकी जगह है पेसर, और पेसर में देखिए कोटजी हट नहीं सकता है, मार्को जेंसन वैसे आपको बैटिंग बॉलिंग, और मार्को जेंसन भी नहीं हट सकता है, ये भी बता दूं मैं। और तीसरा प्लेयर लिजार्ड विलियम्स है जिनको मोस्ट लाइकली मौका मिलेगा खेलने का, तो इनकी जगह चांस बनता है, लेकिन वही बात है कि बी हेंड्रिक्स और लिजार्ड विलियम्स में विलियम्स के ज़्यादा चांसेस है। सेम लाइनअप अगर होती है ना तो मार्को जेंसन, फेलुकवायो और लिजार्ड विलियम्स पावर प्ले में आएंगे, डेथ में कोटजी और जेंसन आएंगे। कोटजी को भी ड्रॉप मत करना, ठीक है, कोटजी बहुत तगड़ी फॉर्म में है, तो ये ध्यान रखना अगर आप ड्रॉप कर रहे हो उससे पहले। उसके बाद हम देखते हैं प्लेयरों का रिकॉर्ड इस वेन्यू पे और अगेंस्ट। देखिए रीजा हेंड्रिक्स ने मैचेस खेले इंडिया के अगेंस्ट, हालांकि बिल्कुल मतलब अच्छा परफॉर्मेंस तो नहीं बोलूँगा मैं, बेकार ही रहा है अगर नॉर्मली देखें ना। वेन्यू पे इन्होंने एक मैच खेला है टी ट्वेंटी का, जिसमें छः रन का स्कोर है। मैथ्यू ब्रीड्स की है जिन्होंने इस वेन्यू पे एक मैच खेला जिसमें तीन रन है, टोटली फ्लॉप है दोनों। एडन मार्करम की बात आती है तो वेन्यू पे भी ठीक ठाक है और अगेंस्ट भी ठीक ठाक है, और इवन ये बेहतरीन चॉइस भी होगा स्मॉल लीग में कैप्टन, और कैप्टन नहीं तो कम से कम वाइस कैप्टनसी के लिए, क्योंकि कैप्टनसी के लिए तो हालांकि शुभमन गिल भी अवेलेबल है और आपके लिए सूर्य कुमार यादव भी है, तो उस केस में है। बट स्टिल ये जैसे आप मतलब ऐसी ऐसी टीम बना रहे हो जहाँ सेवन प्लस फोर की टीम बनती हो, जहाँ सात प्लेयर एक टीम से, चार प्लेयर एक टीम से, उस केस में भी आपके लिए वीसी के लिए तो कम से कम बना ही सकते हो। कैप्टन नहीं दे रहे हो तो चलो मान लो कि विकेट बॉलिंग ये करेगा नहीं और करेगा भी तो विकेट ना मिले, तो कम से कम वीसी के लिए तो बेहतर है, क्योंकि साउथ अफ्रीका की तरफ से अगर सबसे बेस्ट प्लेयर कोई है ना अभी पूरी टीम के अंदर, वो यही है। उसके बाद यहाँ से डेविड मिलर है। अब डेविड मिलर आपके लिए रहने वाला है ट्रम्प कार्ड प्लेयर। मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था ना कि इस वीडियो में मैं ऐसे प्लेयर बताने वाला हूँ जो बहुत कम लोग लेंगे और वो आपके लिए ट्रम्प कार्ड का काम करेंगे। तो उसमें पहले नंबर पे रहेगा नाम डेविड मिलर का, और ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। इस मैच का सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड है डेविड मिलर, बहुत कम लोग लेंगे, आपको अपने लाएगा भी नहीं इसको। और ये ट्रम्प कार्ड भी कब होगा, जब साउथ अफ्रीका की टीम पहले बैटिंग करे, ध्यान रखना इस बात का, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं स्टब्स और हेनरी क्लासन की। तो देखिए हेनरी क्लासन ही सब लोग लेके आएंगे, जितेश शर्मा भी एक ऑप्शन है, लेकिन हेनरी क्लासन और जितेश शर्मा में हेनरी क्लासन ज़्यादा बेहतर है, तो बात करने की ज़्यादा नीड है नहीं। उसके बाद यहाँ से फेलू को आए हुए, इन्होंने इंडिया के अगेंस्ट मैचेस खेले, ठीक ठाक सा परफॉर्मेंस है। वेन्यू पे चार रन और बैटिंग से दो विकेट, एक मैच खेला जिसमें अच्छा परफॉर्मेंस है। मार्को जेंसन एक बेहतरीन प्लेयर, देखिए मस्ट नीडेड प्लेयर जो होते हैं ना उनमें आता है मार्को जेंसन। उसके बाद जी कोटजी है जिन्होंने बारह रन बैटिंग से और एक विकेट भी निकाला हुआ है, और वेन्यू पे भी आप देखोगे ना तो चार विकेट इन्होंने निकाले हुए। तो और वैसे भी मैंने आपको बोल ही दिया है कि कोटजी तो मस्ट नीडेड है, ठीक है। देन उनके बाद हम बात करते हैं, और कोटजी को भी मैं ट्रम्प कार्ड बोल सकता हूँ क्योंकि कोटजी का भी सिलेक्शन अभी मैंने देखा थर्टी टू के समथिंग कुछ था, है, बाकी बढ़ जाएगा इसका जैसे टीम पहले बॉलिंग करेगी। उसके बाद केशव महाराज है, इंडिया के अगेंस्ट उतना कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, वेन्यू पे भी आ, मतलब एक ही मैच खेला है टी ट्वेंटी का और उसमें फ्लॉप है। लिजार्ड विलियम्स का पहला मैच होगा वेन्यू पे भी और अगेंस्ट भी। बाकी उसके अलावा यहाँ से ये बेंच के प्लेयर है जिसमें तबरेज शम्सी एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, लेकिन खेले तब इंपॉर्टेंट है और नहीं खेलेगा तो कोई मतलब नहीं है। बी हेंड्रिक्स की मैं बात कर रहा था ना, तो अगर ये खेलता है ना तो ये भी ट्रम्प कार्ड है, क्योंकि इंडिया के अगेंस्ट ऑलरेडी इसने दो मैच में चार विकेट निकाले हुए हैं। नाउ गाइस अब हम बात करते हैं गिव अवे की। देखिए गिव अवे बड़ा ही सिंपल है। सबसे पहले मैं आपको एक ही बात बोलूँगा कि गिव अवे केवल वो लोग विन करेंगे जो चैनल के सब्सक्राइबर्स हैं। अगर आपने नहीं किया है ना तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करो, ठीक है, और इस वीडियो को लाइक करो। मैं आप लोगों से चार क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, अगर आप इन चार क्वेश्चन का सही आंसर दे देते हो ना तो ये जो दस हज़ार आपको स्क्रीन पे दिख रहे हो ना ये आपके होंगे, ठीक है, तो गिव अवे क्या है? सबसे पहले इस मैच में सबसे ज़्यादा रन कौन बनाएगा, सबसे ज़्यादा विकेट कौन लेगा, सबसे ज़्यादा फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे और सबसे कम फैंटेसी पॉइंट किसके होंगे। ये चार क्वेश्चन का सही आंसर अगर आप दे देते हो तो ये दस हज़ार का रिवार्ड आपके लिए होगा। बस इतना ध्यान रखना, गिव अवे केवल उनके लिए हैं जो सब्सक्राइबर्स हैं चैनल के। तो अगर आपने नहीं किया ना, कर लेना। चलिए अब हम बात करते हैं टीम की, जो मेरी इस मैच में स्मॉल लीग में रहेगी। देखिए इन्वेस्टमेंट जो मेरा रहेगा ना वो थोड़ा कम रहेगा, और वो इसलिए कम रहेगा क्योंकि बारिश कभी भी गेम बिगाड़ देगी। लॉजिक होता नहीं है जब भी बारिश में मैचेस होते हैं ना, तो इसलिए इन्वेस्टमेंट मेरा कम रहेगा। बाकी टीम की बात करता हूँ, मैं आपको दिखा रहा हूँ, लेकिन फाइनल टीम Telegram पे मिलेगी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जरूर ज्वाइन कर लेना। बात करते हैं गाइज यहाँ से इन्वेस्टमेंट की। तो देखिए जिसने लीग इलेवन डाउनलोड नहीं किया है ना, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया है, बेहतरीन एप्लीकेशन है। देखिए ना तो कोई जीएसटी लगेगी, सबसे कम entry fees, Sunday to Sunday mobile give away. पिछले मैच में इंडिया वाला जो मैच था वो संडे को था, मैंने गिव अवे भी रखा था लेकिन मैच ही कैंसिल हो गया था। तो हर संडे मोबाइल गिव अवे, सबसे कम एंट्री फीस, सबसे कम कंपटीशन, जिसने भी डाउनलोड नहीं किया ना डाउनलोड कर लेना, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं हमारी टीम की। सो देखिए मेरा जहाँ इन्वेस्टमेंट होगा ऑब्वियस सी बात है मेरा फोकस वहीं पे होगा, तो मैं आपको जो टीम दिखा रहा हूँ वो आप लोग यूज कर लेना। विकेट कीपिंग में हेनरी क्लासन जो बेस्ट ऑप्शन होंगे, हालांकि स्टब्स, ईशान, ईशान तो खेलेगा नहीं, और जीतेश शर्मा दो और ऑप्शन है जिनको अगर आप चाहो तो ले सकते हो, लेकिन बेहतर ही होगा आप हेनरी क्लासन के साथ ही जाओ, क्योंकि बंदा 10-15 बॉल भी खेलेगा 30-40 रन दे देगा, और 30-40 रन बहुत होते हैं स्मॉल लीग में, ठीक है, और स्पेशली टी ट्वेंटी में। यशस्वी जायसवाल को अगर आप चाहो तो ड्रॉप कर सकते हो, लेकिन ये अगर ये चलेगा ना बंदा कहीं का नहीं छोड़ेगा। तो जायसवाल मेरी पहली चॉइस, शुभमन गिल। अब देखिए मैंने एक प्लेयर को आपको ट्रम्प कार्ड बताया था, अब मैंने ट्रम्प कार्ड जिसको बताया था ना, मैं आपको टीम में नहीं दे रहा हूँ, लेकिन लेना है आपको, चाहे कुछ भी हो जाए। मैंने जो ट्रम्प कार्ड आपको बताया था ना अभी वीडियो के बीच में, उसको लेना है, ठीक है। और अभी यहाँ पे मैं बताऊंगा भी नहीं कि वो कौन सा ट्रम्प कार्ड है, ठीक है। ऑलराउंडर सेक्शन में आपको लेना है मार्करम और मार्को जेनसन को। बॉलिंग सेक्शन में जब आप आओगे तो यहाँ से आपको पिक करना है गेराल्ड कोटजी, अर्शदीप सिंह और वहीं पे रवि बिश्नोई। देखिए लोग लेंगे मोहम्मद सिराज को, अगर आप चाहो तो ले सकते हो। और उसके अलावा केशव महाराज एंड और देखा जाए तो दीपक चहर और है, जिनको अगर आप चाहो तो ले सकते हो। एक प्लेयर जो मैंने बताया था ना ट्रम्प कार्ड, वही होगा मेरी टीम में, ठीक है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात आती है तो मार्करम को मैं कैप्टन कर रहा हूँ, जायसवाल और रिंकू सिंह की वजह से, दो दो लेफ्टी है तो, और स्पेशली जायसवाल की वजह से, क्योंकि जायसवाल हिटर है, आपको भी पता है मुझे भी पता है, तो उसको रोकने के लिए मार्करम आएगा बॉलिंग के लिए, तो वहाँ पे एक तो वो चॉइस हो जाएगी। दूसरा, दूसरा बड़ा पॉइंट क्या है, स्पिनर्स को यहाँ पे थोड़ी बहुत हेल्प मिलती है। और तीसरा बड़ा पॉइंट ये कि सबसे बेस्ट प्लेयर अगर कोई है ना साउथ अफ्रीका की तरफ से, वो यही है। तो कैप्टन मेरा अभी के लिए मार्करम है। और वीसी की बात आती है तो शुभमन गिल को मैं वीसी कर रहा हूँ, जो किसी हालत में विकेट नहीं फेंकेगा। बाकी अदर ऑप्शंस में Surya Kumar Yadav, Shreyas Iyer, Jansen and Jaiswal भी, जिनको आप चाहो तो बना सकते हो। तो ये मेरी टीम है दस प्लेयर की, इलेवंथ प्लेयर मैंने वीडियो में बता ही दिया है। और Telegram पे भी मैं दस ही प्लेयर की टीम दूंगा, ऐसा भी हो सकता है ग्यारह प्लेयर की दे दी तो कैप्टन वाइस कैप्टन नहीं दूंगा, तो कैप्टन मार्करम और वाइस कैप्टन गिले ध्यान रख के चलना, ठीक है। बाकी जो भी चेंजेस होंगे उसके लिए मैं Telegram का बोल ही चुका हूँ, तो डिस्क्रिप्शन के लिंक से Telegram जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। Thank you दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।